आज ना बच्चों का बड़ा मन हो रहा था कुछ चॉकलेटी खाने का, उनको बहुत ज़्यादा क्रेविंग्स हो रही थी चॉकलेट खाने की तो उनके लिए मैंने ये कुकीज़ रेडी की हैं जो कि झटपट से टू मिनट्स में तैयार हो जाती हैं। तो चलिए आज आप सबका स्वागत करती हूँ मैं रीरा एवरीथिंग चैनल में और मैं हूँ आपकी योगिता। और सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये कुकीज़ सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और चलिए हम इस सबको बनाने के लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट लगते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ और हम सब मिलकर देख भी लेते हैं और बना भी लेते हैं फटाफट से। तो एक कोई भी आ, स्पून आप मेज़रमेंट के लिए ले लेना, उसी से ही सारा मेज़रमेंट करना। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून घी ऐड किया है जो कि मेल्टेड है। उसके बाद हमने पिसी हुई डेढ़ टेबल स्पून शक्कर ऐड की है, चीनी जिसको कहते हैं। और जो होगी वो पिसी हुई होगी तो आप पिसी हुई लेना। उसके बाद इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना। वाइट सा थोड़ा सा इसका टेक्सचर आ जाए इतने तक आपको मिक्स करना है। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे एक table spoon milk. Room temperature पे मिल्क आपका होना चाहिए और उसी के साथ हम यहाँ पर डाल देंगे वन फोर चम्मच वनीला एसेंस। तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि थोड़ा सा दूध और घी आपस में मिक्स नहीं होता है, तो इस तरह का हमारा ये मिक्सचर बनके तैयार हो जाएगा। इसके बाद अब हमें इसमें सूखे जो इंग्रेडिएंट हैं वो ऐड करने हैं। तो यहाँ पर अब हम ऐड करने वाले हैं थ्री टेबल स्पून, जो कि बड़ा वाला टेबल स्पून होता है वो मैदा ऐड करनी है। यहाँ पर आप मैदा की जगह आटा भी यूज़ कर सकते हो, गेहूँ का आटा जो है वो अगर आप हेल्दी वर्जन में लेना चाहते हो तो वो भी बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पर जो है मैदा यूज़ किया है और उसके बाद half tea half table spoon cocoa powder लिया है और उसके बाद एक पिंच हमने बेकिंग सोडा डाला है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको लगता है कि हमारा जो बैटर है वो ड्राई है तो इसके अंदर अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम थोड़ा-थोड़ा मिल्क ऐड कर देंगे, जिससे ये थोड़ा सा हमारा डो फॉर्म में आ जाए। बस उतना ही मिल्क ऐड करना है कि आप उसको हैंडल कर सको और वो डो फॉर्म में हमारा बन जाए। इस तरह का हमें बनाना है। तो ये हमारा इस तरह का डो फॉर्म में रेडी हो गया है। अब हम इसके अंदर अपने बच्चों की पसंद की कोई भी चीज़ ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट ऐड कर रही हूँ। उनको अगर चॉकलेट पसंद है तो चॉकलेट चंक्स आप डाल सकते हो और आप इसमें चॉकलेट फ्लेक्स डाल सकते हो, वाइट चॉकलेट डाल सकते हो, डार्क चॉकलेट डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद है वो चीज़ आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। अब उसके बाद हम हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा घी और घी लगा करके हम इस तरह से गोल गोल कुकीज़ की फॉर्म डेवलप कर लेंगे। देखो इस तरह से। और इस पेपर पे मैंने पहले ही ऑलरेडी कुकीज़ बना दी थी तो उसी के ऊपर मैं फिर दोबारा बना रही हूँ। ये बटर पेपर है, उसके ऊपर आप इस तरह से फैला दोगे। जितना भी आपको बड़ा बनाना है उतना बड़ा आप डो लोगे, हाथ में गोली बनाओगे और उसको कुकीज़ की फॉर्म में डेवलप करके और बटर पेपर पे आप रख दोगे। अब यहाँ पर मैं इसी तरह से सारी कुकीज़ को बना लूँगी और बनाने के बाद हम इसको microwave करेंगे। microwave पे जिसमें हम खाना गर्म करते हैं उसी मोड पे हमें इसको रखना है, ओवन में नहीं रखना है हमें। तो जो microwave की सेटिंग है वो ऑलरेडी हुई होती है, उसमें जो भी आपका टेम्परेचर हो microwave का वो आप उसमें दो मिनट्स के लिए रख सकते हो। कभी हाई या कम वोल्टेज का microwave होता है तो थोड़ा सा कम ज़्यादा टाइम लग सकता है। यहाँ पर मैंने टू मिनट्स के लिए रखा था और टू मिनट्स में ये रेडी हो गई थी और ये इस तरह से रेडी हो जाएंगी। देखो इसकी आवाज़। तो ये हमारी कुकीज़ बहुत जल्दी से बन के तैयार हो जाती हैं और इसको अब मैं आपको तोड़ के भी दिखा दूंगी कि ये देखिए आप कितनी फ्लफ़ी बनी है, अंदर से पूरा मतलब स्पंज आया था, पूरी तरह से फूली है ये चॉ-, chocolate cookies और अंदर से बिल्कुल खस्ता बनी है। देख, आप देख सकते हो ये पूरी खस्ता बनी है। ये देखिए आप तोड़ के मैं दिखा रही हूँ आपको। तो एक बार आप ये ज़रूर ट्राई करना और फिर मुझे कमेंट करके बताना कि ये आपको पसंद आई है। आप इसे ज़रूर ट्राई करना। मैं फिर मिलूँगी आपको कोई अच्छी सी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ।